हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद रखता हूं कि आपको पिछले वीडियो समझ में आए होंगे और शायद आपने उसको इम्प्लीमेंट भी किया। इन द सेम पैटर्न आज का जो टॉपिक है this about the fast food. ये एक टॉपिक तो बहुत छोटा सा है, बट आजकल की जनरेशन को ये समझाना बहुत मुश्किल है कि व्हाट इज़ द, ये fast food का प्रॉब्लम क्या है, आखिर हमें क्या प्रॉब्लम होती है fast food खाने से। क्योंकि fast food बहुत टेस्टी होता है, मतलब अपने घर के बोरिंग खाने से बहुत अच्छा होता है और देख के जो लगता है कि थोड़ा डिलीशियस भी है, न्यूट्रिशंस भी ऐसा लगता है। बट प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि हम अपने बच्चों को ये समझाने में शायद किसी हद तक नाकाम रहे हैं कि fast food टेस्ट में भले अच्छा हो पर ये हमारी बॉडी के लिए इतना अच्छा नहीं है। ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, या मैं कह सकता हूँ ये बहुत बड़ा हर्डल्स है हम लोगों के लिए एज ए पेरेंट्स कि हम कैसे सिखाएं कि fast food का इशू हो रहा है। तो आइए थोड़ा सा इसको मेडिकल साइंस के रेस्पेक्टली सोचते हैं तो शायद आपको थोड़ा सा ईजी हो जाएगा इस चीज़ को समझना। देखिए, fast food का टेस्ट बहुत अच्छा है, नो डाउट, बहुत अच्छी बात है, बट fast food जो बनाने का बेसिक प्रोसेस है उसमें जो आप मैदा यूज़ करते हो वो हमारे लिए प्रॉब्लम है। मैदा गेहूं का ही एक फॉर्म है। देखिए, गेहूं से आप आटा भी बनाते हो, उसका और फाइनेस्ट फाइनेस्ट फॉर्म बनाओगे तो वो मैदा बनेगा। वो दिखने में लुकिंग अच्छा होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा बारीक पिसा हुआ होता है तो टेस्ट भी थोड़ा यूनिक आता है। बट प्रॉब्लम क्या आ रही है वो समझिए। आपने fast food का टेस्ट में बहुत अच्छा है, टंग तक के लिए बहुत अच्छा है, आपको बहुत मज़ा भी आएगा खाने में और यूनिकनेस होगी और आपको बार बार खाने की इच्छा भी होगी ऑफकोर्स, क्योंकि टेस्ट अच्छा है तो खाने की इच्छा तो ज़्यादा अच्छी होनी है। और सबसे तरीका, सबसे बेस्ट तरीका वो ईजीली अवेलेबल भी है, ठीक है। आप ऑर्डर करोगे हाफ एन आवर में आ जाएगा। आप रोटी सब्जी ऑर्डर करोगे तो हाफ एन आवर में आना ज़रूरी नहीं है, उसके लिए प्रॉपर प्रॉपर प्रोसेस और मेकिंग होती है। सबसे बड़ा जो fast food का इशू जो मुझे लगता है कि आपने खा तो लिया मैदा, इंटेस्टाइन में जाने के बाद वो क्या प्रॉब्लम करेगा ये आपको शायद अच्छे से पता होना चाहिए कि माउथ से च्यूइंग करने के बाद में वो फिर आपकी <clears throat> स्टमक में जाएगा, स्टमक में दो तीन घंटे रहने के बाद में फिर वो आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा। अब जो आपकी प्रोसेस, जो प्रॉब्लम है वो आ रही है आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन में। आपकी जो इतनी बड़ी फूड पाइपलाइन अवेलेबल है, इंचेज में अवेलेबल है फूड लाइन। अब आपको प्रॉब्लम है कि अगर आप कभी सुनोगे कि आपकी बॉडी को प्रोटीन की ज़रूरत होती है, आपको कार्बोहाइड्रेट की ज़रूरत होती है, तो कार्बोहाइड्रेट तो बॉडी डाइजेस्ट कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है, बट प्रॉब्लम है प्रोटीन की। प्रोटीन के लिए अलग अलग रिसेप्टर्स अवेलेबल हैं अलग अलग अमीनो एसिड को एब्जॉर्ब करने के लिए। अब प्रॉब्लम है ये जो मैदा आपने खा लिया, अब वो मैदा जब अंदर जाने के बाद, चूँकि वो बहुत ज़्यादा चिकना है, आप सिंपल सी कटोरी में मैदा लीजिएगा, उसमें थोड़ा पानी डाल के रखिएगा और उसको हाथ से ऐसे करिएगा और उसके बाद उस हाथ के ऊपर जब आप देखोगे तो आपको अपना बहुत ही चिपचिपापना नजर आ जाएगा और वो जो चिकनेस होगी ना वो आसानी से हटने वाली नहीं है। आप कितना भी पानी से वॉश कर लीजिएगा अपने हैंड को, वो चिकनेस आपके हाथों पे रहेगी। यही स्थिति आपकी इंटेस्टाइन में होती है। जब वो मैदा अंदर इंटेस्टाइन, टेस्ट बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात है, न्यूट्रिशन भी अच्छे हो सकते हैं, बट जब वो इंटेस्टाइन में जाके चिपकेगा तो वो जो चिपका हुआ ना वो लेयर्स के लिए चढ़ती चली जाएंगी धीरे धीरे करके, और एक लिमिट ऐसी होगी कि आपका पार्ट वहाँ से एब्जॉर्ब करना बंद कर देगा।
आप सोचिए fast food खाने से जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, आपको लगता है सर न्यूट्रिशन तो हम और भी खा ही रहे हैं, प्रॉब्लम आ रही है अगर आपने अपनी स्मॉल इंटेस्टाइन के ऊपर वो कोटिंग कर दी तो वहाँ से प्रोटीन या अमीनो एसिड का एब्जॉर्प्शन आपके ब्लड में जा ही नहीं सकता। अगर वो ब्लड में नहीं जाएगा तो ऑफकोर्स आपको धीरे धीरे डेफिशिएंसी आ जाएगी। आप एक काम कीजिए, अगर आपको fast food इतना ही पसंद है तो सात दिन तक सवेरे शाम सवेरे शाम वही खा के देखिए, एक बार ट्राई करके देखिए, आपको सेवन टेन डेज में सिम्टम्स नज़र आने लग जाएंगे, आपको कंफर्म डेफिशिएंसी शुरू हो जाएगी, आपको स्टमक की कोई प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, आप आसानी से फ्रेश ही नहीं हो पाएंगे। आप एक बार ट्राई करके देखिए, अगर न्यूट्रिशन इतने अच्छे होते और टेस्ट इतना अच्छा होता तो फिर ये हमारी बॉडी के लिए बहुत हेल्पफुल होना चाहिए था। प्रॉब्लम है fast food खाना प्रॉब्लम नहीं है, fast food खाने के बाद वो जो स्टमक में जाके इंटेस्टाइन में जाके जब कोटिंग के रूप में चिपकेगा, और वो कोटिंग के रूप में जब चिपकेगा ना, that's the basic reason of diabetes, that's the basic reason of blood pressure. आप अपने पेरेंट्स को देखिएगा, जबकि उन्होंने तो बचपन में बहुत अच्छी रोटियां खा रखी हैं, उन्होंने fast food नहीं खा रखा है, पर अभी इन पाँच सात सालों में जो उन्होंने fast food खा रखे हैं उसका रीज़न है कि उनको अभी से उनके इंटेस्टाइन के अंदर जो कितनी लेयर की कोटिंग हो चुकी है, वो कोटिंग होने से एब्जॉर्प्शन पावर कम हो रही है, और इंटेस्टाइन की एब्जॉर्प्शन पावर कम होने का सीधा सा मतलब है कि आप धीरे धीरे डिग्रेड हो रहे हो, धीरे धीरे आप ओल्ड हो रहे हो, धीरे धीरे आपके ऑर्गन्स ओल्ड हो रहे हैं, आप धीरे धीरे अपनी एज को कम कर रहे हो। हमको ऐसा लगता है कि सिर्फ पिज़्ज़ा बर्गर खाने से या खास करके बिस्किट खाने से फ़ायदा, हमें क्या नुकसान हो रहा है? नुकसान केवल इतना सा हो रहा है कि आपके इंटेस्टाइन के ऊपर इतनी कोटिंग चढ़ रही है और वो कोटिंग आसानी से नहीं निकलेगी। आप एक्सरसाइज भी छोटी मोटी एक्सरसाइज से भी नहीं निकलेगी। आप अगर थोड़ा सा पुराने Youtube के वीडियो देखेंगे तो आपको लगेगा कि वो जो कोटिंग होती है ना, दस दस पंद्रह पंद्रह साल इंटेस्टाइन के रूप में चिपकी रहती है फिफ्टीन ईयर्स तक। सोचो वजन का इश्यू होगा पंद्रह साल तक अगर वो मैदा वहीं पे चिपका हुआ है तो सोचो उसने कितने अमीनो एसिड को एब्जॉर्ब करना बंद कर दिया, भले उसके बाद आप कितना भी न्यूट्रिशंस का फ़ायदा खत्म हो गया। अगर आप वास्तव में मैदा खाना, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि fast food खाना बंद कर दीजिए, fast food खाइए सेवन डेज़ में, फिफ्टीन डेज़ में खाइए, साथ में एक रूल बना के रखिए, हमेशा गर्म पानी पीना। मैं, हम खुद भी खाते हैं, ऐसा नहीं कि मैं अपोज कर रहा हूँ fast food को। मैदे की कोई भी चीज़ आप जीवन में खाओ तो रूल बना लो कि उस दिन आपको केवल गर्म पानी ही पीना है, ताकि वो आसानी से गल जाए, डिज़ोल्व हो जाए और वो इंटेस्टाइन से बाहर निकल जाए। अगर वो इंटेस्टाइन से बाहर निकल गया ना तो वो आपके लिए प्रॉब्लम नहीं, फिर आप टेस्ट भी का भी इंजॉय कर सकते हो। न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत कम होगी, वो आपको अच्छे से पता ही है, क्योंकि आपने बैक्टीरिया फंगस लगा के उसको ईस्ट लगा के उसको वैसे उसका डिग्रेड कर दिया, तो न्यूट्रिशन वैल्यू आपसे बहुत कम है। बट वो जो इंटेस्टाइन में चिपक रहा है तो हमको एक ही सॉर्ट आउट करना है, fast food खाना है सेवन डेज या टेन डेज के अंदर, रेगुलर नहीं खाना है। सेकेंड पॉइंट, आपको गर्म पानी रेगुलर पीना। अगर आप fast food ज़्यादा पसंद करते हैं तो आपको कोल्ड वाटर, कोल्ड ड्रिंक से हाई तोबा कर लेनी है, आपको वो पीनी नहीं है, चाहे कोई फ्री में भी क्यों ना अवेलेबल करवा दे। आप केवल गुनगुना लुक वार्म वाटर ही पिएं। That's very very easy way to explain, क्योंकि लाइफ स्टाइल ऐसी है आप बच के जा नहीं पाओगे। That's very basic फंडा। तो आप लुक वार्म वाटर में पीजिए, आप ज़्यादा कंफर्टेबल रहेंगे, सेफ रहेंगे और थोड़ी एक्सरसाइज ज़्यादा करनी पड़ेगी। एक्सरसाइज का मतलब स्कीपिंग कीजिए। स्कीपिंग को मैं इसलिए बेस्ट बोलता हूँ टेन मिनट के लिए, क्योंकि स्कीपिंग करने से आपकी पूरी बॉडी उछलती है और बार बार वो जो जंप करके नीचे आती है तो जो भी चिपका हुआ इंटेस्टाइन पे होगा ना वो अपने आप निकलेगा।
तो that's a very very important. और साथ में आपको एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़ जो टेस्ट में अच्छी होती है वो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी नहीं है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो टेस्ट में बहुत बेकार होती है पर हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है। और प्लीज़ वेरिएशन करके खाना सीखिए। आप देखिए कि सेवन डेज़ में आपने जो चीज़ खाई वो रिपीट नहीं होनी चाहिए, दैट विल बी चेंज, क्योंकि इससे आपको न्यूट्रिशन ज़्यादा मिलेंगे तो आप ढंग से पढ़ाई कर सकोगे, ढंग से जॉब कर सकोगे, आप सिंसियर होके काम भी कर सकोगे। बिकॉज अगर ये मंदिर जिसको आप बोलते हैं, ये मंदिर अगर सही तरह से काम नहीं कर रहा है, ठीक नहीं है, तो बेटा ना आपका मन ध्यान में लगेगा, क्योंकि बच्चों की प्रॉब्लम होती है। आप अगर इंटेस्टाइन के अंदर बहुत सी गंदगी लेके बैठे हो पढ़ने के लिए, आपका ध्यान पढ़ाई में नहीं लगेगा, आपका मन नहीं लगेगा, आपको बार-बार बीमारी होगी, आप साइकोलॉजिकली फिट नहीं रहोगे, बिकॉज आपके सारे हार्मोन्स वहाँ चिपके रहेंगे। क्योंकि क्या होगा, आपका जो ब्लड का प्रेशर है वो बार-बार उस इंटेस्टाइन को प्रेशराइज करेगा क्लीन करने के लिए, और एक लिमिट तक जब क्लीन नहीं होगा तो वहाँ की नसें एकदम स्टिक हो जाएंगी, उसके बाद में फिर वो वहाँ से एब्जॉर्ब करना बंद कर देंगी। तो अच्छी खासी लाइफ मिली है, इंजॉय कीजिए, गर्म पानी पीजिए और लिमिट में खाइए। और अति सर्वत्र वर्जित इस लाइन को हमेशा दिमाग में सेट रखिएगा ताकि जीवन में हम सही तरह से आगे बढ़ सकें और अपने आप को, अपने आप को स्वस्थ रखोगे तो आप बाकी सब काम आसानी से कर सकते हो। क्योंकि हेल्दी और वेल्दी बोलना इतना आसान नहीं है, याद रखिएगा, हेल्दी पहले है, वेल्दी बाद में। तो पहले हेल्थ पे ध्यान रखा जाए, क्योंकि वो अगर सही सलामत है तो बाकी जीवन के सब काम आसानी से होते रहेंगे। ओके, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।